हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पर तो गाइस आज की सूड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर प्ले स्टोर से गाना एप इंस्टॉल नहीं हो रहा है तो कैसे इस प्रॉलम को सॉल्ट करेंगे तो गाइस वीडियो में बने रही है अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और सेर कर देना साथ में यूटूब चैनल को भी सस्क्राइब कर लीजिए तो गाइस सबसे पले आपको करना क्या है आपको जाना है अपने सेटिंग में सेटिंग में जाने के बाद अब आपको आजाना है नीचे और यहाँ पर आपको एक सेटिंग खोजनी है आएप मेनेजमेंट आएप मेनेजर तो मेरे मुझाल में देखिए नीचे यहाँ पर दिया हुआ है आपको जहां कहीं भी दिखे app management, app manager या my apps नाम से setting आपको उस पर क्लिक कर देना है जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपको सबसे उपर app list पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद अब आपको आजना है नीचे और यहाँ पर एक setting खोजनी है जिसका नाम रहेगा Google Play Store, Google Play Services तो यहाँ पर Google Play Store पर क्लिक करना है फिर storage, usage पर क्लिक करना है फिर clear case करना है फिर clear data और फिर यहाँ पर ok पर क्लिक कर देना है जैसे इतना आप कर लेंगे बैक आना है बैक आने के बाद आपको तिके यहीं पर आना है app list में फिर आपको Google Play Services पर क्लिक करना है फिर Storage, Users पर क्लिक करना है फिर Clear Cage, फिर Clear Data और फिर यहाँ पर Clear Data पर क्लिक करके OK कर देना है जैसे ही इतना आप कर लेंगे अब आपको आजाना है Back और अब चलिए Play Store को Open करते हैं Open करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है गाना जैसे ही सर्च करेंगे आप यहाँ पर आ जाएगा अब आपको Install पर क्लिक कर देना है जैसे ही गाइस क्लिक करेंगे आप इंस्टॉल होना है जैसा कि आप अभी यहाँ पर देखना गाइस देखें इंस्टॉल होना है स्टार्ट हो चुका है तो इस प्रकार आप इस प्रोलम को solve कर सकते हैं चलिए पूरा install हो जाए फिर मैं आपको दिखाता भी हूँ तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं app install हो चुका है अब हम इसका उप्योग कर सकते हैं तो गाइस आज की वडियों बसितना ही वडियो को लाइक और सेर कर देना साथ में यूटूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक यू हाइवे नाइस टे